अगर कोर्ट यानी कि Family Court पत्नी के maintenance केस को खारिज कर देती है, डिसमिस कर देती है, तो क्या Family Court दोबारा से अपने ही ऑर्डर को मॉडिफाई करके केस को चलाने के आदेश दे सकती है? नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही लीगल एडवाइस। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि क्या Family Court के पास अपने ही ऑर्डर को वापस लेने की या अपने ही ऑर्डर में मॉडिफिकेशन करने की पावर है, क्योंकि CrPC कहता है कि यदि किसी केस में कोर्ट कोई ऑर्डर पास करती है, चाहे वो फाइनल ऑर्डर हो या इंटरिम ऑर्डर हो, तो उसके बाद कोर्ट अपने खुद के ऑर्डर को मॉडिफाई नहीं कर सकती, उसमें किसी भी तरह की ऑल्टरेशन नहीं कर सकती। अगर पार्टी को उस ऑर्डर से कोई भी दिक्कत है तो पार्टी को उसे अगली कोर्ट में चैलेंज करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, इसमें एक एक्सेप्शन ये भी है कि यदि उस ऑर्डर में, उस जजमेंट में किसी भी प्रकार की कोई क्लरिकल मिस्टेक है या कोई अर्थमेटिकल मिस्टेक है, तो उसे सही करने के लिए उसी कोर्ट के पास पावर होगी, ना कि अगली कोर्ट के पास। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि Section 125 CrPC का केस जिसमें कि पत्नी अपने पति से maintenance मांगती है, अगर कोर्ट पत्नी के maintenance केस को खारिज कर देती है, डिसमिस कर देती है, तो क्या Family Court दोबारा से अपने ही ऑर्डर को मॉडिफाई करके केस को दोबारा से चलाने के आदेश दे सकती है, जबकि उस ऑर्डर में किसी भी तरह की कोई क्लरिकल मिस्टेक नहीं थी, ना ही कोई अर्थमेटिकल मिस्टेक थी। क्या Family Court के पास अपने ही ऑर्डर को रिव्यू करने की पावर है? दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि पति पत्नी दोनों को ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे केसेस में पत्नी maintenance का केस तो डाल देती है, लेकिन बाद में उसे परस्यू करने ही नहीं आती, जिस वजह से Family Court पत्नी के केस को डिसमिस कर देती है। क्या Family Court अपने ही डिसमिस किए गए केस को दोबारा से चलाने का आदेश दे सकती है? आज के वीडियो में हम इसी पॉइंट पर बात करेंगे, इसलिए आपने वीडियो को अंत तक जरूर देखना है और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन भी दबा दीजिए। इनकेस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप अर्जेंटली मुझसे बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप ईमेल से मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, इस केस में पत्नी अपने पति के खिलाफ 125 CrPC के तहत maintenance का केस फाइल करती है, जो कि Family Court में फाइल किया जाता है। पत्नी maintenance का केस तो डाल देती है, लेकिन उस केस को परस्यू करने ही नहीं आती, जिस वजह से Family Court पत्नी की maintenance एप्लीकेशन को डिसमिस कर देती है।
इसके कुछ समय के बाद पत्नी केस को रिस्टोर करने की एप्लीकेशन फाइल करती है और Family Court पत्नी की एप्लीकेशन को अलाउ कर देती है और केस को दोबारा से चलाने के आदेश दे देती है। यानी कि एक तरह से Family Court ने अपने ही ऑर्डर को वापस ले लिया और केस को दोबारा चलाने के आदेश दे दिए। ऐसे में पति के द्वारा Family Court के ऑर्डर को, जिसमें Family Court ने केस को दोबारा चलाने के आदेश दिए थे, उस ऑर्डर को Allahabad High Court के सामने चैलेंज करता है। दोस्तों, high court के सामने पति का कहना था कि पत्नी ने Family Court के ऑर्डर की ना तो रिवीजन फाइल करी, ना ही कोई अपील फाइल करी और टेक्निकली Family Court के पास अपने ऑर्डर को वापस लेने की या उसे मॉडिफाई करने की कोई पावर नहीं थी, क्योंकि Section 362 ऑफ CrPC कहता है कि कोर्ट अपने ही ऑर्डर को रिव्यू नहीं कर सकती, उसे ऑल्टर नहीं कर सकती। दोस्तों, ऐसे में high court के सामने बड़ा सवाल यह था कि क्या Section 125 CrPC पर Section 362 CrPC अप्लाई होता है या नहीं होता है। क्या Section 125 CrPC के केस में Family Court अपने ही ऑर्डर को वापस ले सकती है या उसे मॉडिफाई कर सकती है? दोस्तों, इसे समझने के लिए हमें ऑनरेबल Supreme Court की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और लैंडमार्क जजमेंट को देखना पड़ेगा, जिसका टाइटल था संजीव कपूर वर्सेस चांदना कपूर। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court का इस केस में कहना था कि पत्नी के 125 CrPC maintenance के केस पर Section 362 CrPC अप्लाई नहीं होता है। यानी कि अगर Family Court ने 125 के केस में फाइनल ऑर्डर पास कर दिया या कोई इंटरिम ऑर्डर भी पास कर दिया है, तो भी Family Court के पास पावर होगी अपने ही ऑर्डर को वापस लेने की या अपने ही ऑर्डर में मॉडिफिकेशन करने की। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court ने इसका रीजन भी बताया कि क्यों 125 पर Section 362 CrPC अप्लाई नहीं होता। ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि क्योंकि Section 125 CrPC के साथ साथ Section 127 CrPC भी दिया गया है, जिसमें कि कोर्ट इंटरिम ऑर्डर को या फाइनल ऑर्डर को मॉडिफाई करने की पावर रखती है। इसी वजह से Family Court केवल और केवल maintenance केसेस में, जो कि 125 CrPC के केस हैं, उसमें अपने ऑर्डर को ऑल्टर कर सकती है, अपने ही ऑर्डर को रिव्यू कर सकती है, मॉडिफाई कर सकती है। दोस्तों, इस केस में Allahabad High Court ने ऑनरेबल Supreme Court की इसी जजमेंट का रेफरेंस दिया और ये कहा कि Section 125 CrPC के केस में Family Court के पास पूरी पावर है कि वो अपने किसी भी ऑर्डर को मॉडिफाई कर सकती है, रिव्यू कर सकती है या ऑल्टर कर सकती है।
तो इस तरह से high court ने पति की पिटीशन को डिसमिस किया और Family Court के ऑर्डर को, जिसमें कि उसने अपने ही ऑर्डर को मॉडिफाई किया था, उसे सही ठहराया और पत्नी को दोबारा केस लड़ने की इजाज़त दी गई, यानी कि केस अब दोबारा चलाया जाएगा। अब ये कितना पति के लिए मददगार होगा या कितना पत्नी के लिए मददगार होगा, ये आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, इस जजमेंट के बारे में, इस केस के बारे में आपके क्या विचार हैं ज़रूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बार मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।